खुद को भगवान कहने वाला आसराम आज जेल की सलाखों के पीछे हैं जिसने मासुम भक्तों की आखों में धूल जोक मासुम लड़की की जिन्दगी बरबात की है वहीं आसराम को कल जोदपूर कोट ने उम्रकैद की सजा सुनाई है लेकिन एक और जहां अध्यात्मिक गुरू से आसराम बलातकारी बन चुका है वहीं अब भी उनके भक्त ऐसे हैं जो आसराम को अपना भगवान ही मानते हैं और आज भी उसकी पूजा कर रहे हैं आपको बता दे कि आसराम पर फैसला आने से पहले ही लाखो बक्त उनके लिए जोदपूर पहुँच गए थे जहां पुलिस ने कड़ी सुरक्षा के फुक्ता इंतजाम किये थे वहीं आसराम के भक्तों का कहना है कि उन्हें फसाया जा रहा है हमारे आसराम बापू बेकसूर है भक्तों की आस्ता ये मानने को तयार ही नहीं है कि आसराम एक बलातकारी है यहां तक कि आसराम की कई भक्त ऐसे हैं जो उनके लिए खुद को खतम करने के लिए तयार है वाइरल किड़ा न्यूज झाल